26 जनवरी पर PM क्यों नहीं फहराते हैं ध्वज, इस बारे में Master भी नहीं जानते। आपने बचपन से ही देखा होगा कि 15 अगस्त के दिन प्रधानमंत्री लाल किले से ध्वजारोहण करते हैं। वहीं 26 जनवरी यानी Republic Day पर वे झंडा नहीं फहराते हैं क्योंकि इस दिन राष्ट्रपति राजपथ से झंडा फहराते हैं। इन दोनों में बहुत ही छोटा सा difference होता है, लेकिन ज़्यादातर लोगों को इस बारे में पता नहीं होता है। 15 अगस्त के दिन प्रधानमंत्री ध्वजारोहण करते हैं, वहीं 26 जनवरी के दिन राष्ट्रपति ध्वजारोहण करते हैं। इसमें क्या अंतर होता है, आइए जानते हैं। हमारा देश 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस के दिन स्वतंत्र हुआ था। उस समय देश के मुखिया प्रधानमंत्री ही थे। इसी के चलते उस दिन प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने ही लाल किले से ध्वजारोहण किया था। वहीं 24 जनवरी 1950 को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद राष्ट्रपति के तौर पर शपथ ले चुके थे और वे देश के संवैधानिक प्रमुख भी थे। इसलिए 26 जनवरी के दिन देश के राष्ट्रपति झंडा फहराते हैं। Republic Day के दिन झंडा राजपथ पर फहराया जाता है। ध्वजारोहण और फहराने में है अंतर। 26 जनवरी यानी गणतंत्र दिवस के दिन राष्ट्रीय ध्वज को ऊपर बांधा जाता है, उसे वहां से ही फहराया जाता है। इसी वजह से Republic Day पर ध्वजारोहण नहीं बल्कि झंडा फहराया जाता है। वहीं 15 अगस्त यानी स्वतंत्रता दिवस के दिन राष्ट्रीय ध्वज को ऊपर की तरफ खींचा जाता है और फिर इसे फहराया जाता है। जिस दिन हमारा देश स्वतंत्र हुआ था उस दिन ब्रिटिश सरकार ने अपना झंडा उतारकर इंडियन Flag को ऊपर चढ़ाया था। इसी वजह से हर साल 15 अगस्त के दिन तिरंगा को ऊपर की तरफ खींचा जाता है और फिर फहराया जाता है, यानी 15 अगस्त को ध्वजारोहण किया जाता है और 26 जनवरी के दिन झंडा फहराया जाता है।